बच्चों, आज हम तृतीय वर्ष समाजशास्त्र के प्रथम प्रश्न पत्र का अगला चैप्टर हर्बर्ट स्पेंसर का उद्विकास का सिद्धांत पढ़ेंगे। सबसे पहले तो हम ये स्पष्ट कर लें कि समाजशास्त्र में उद्विकास की अवधारणा कहाँ से आई है। समाजशास्त्र में ये अवधारणा प्राणीशास्त्र से ग्रहण की गई है। डार्विन ने जीवों की उत्पत्ति के बारे में अपना उद्विकासीय सिद्धांत प्रतिपादित किया और कहा कि जीवों का उद्विकास सरलता से जटिलता तथा समानता से भिन्नता की ओर हुआ है। स्पेंसर व मॉर्गन जैसे समाज वैज्ञानिकों ने उद्विकासीय विचार को समाज व संस्कृति पर भी लागू किया और कहा कि इनका भी जीवों की भांति उद्विकास हुआ है। सामाजिक उद्विकास की व्याख्या करने से पूर्व उद्विकास के अर्थ को समझ लेना आवश्यक है। सर्वप्रथम हम उद्विकास का अर्थ और परिभाषा का अध्ययन करेंगे। अंग्रेजी भाषा के इवोल्यूशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के इवॉल्वर शब्द से हुई है, जिसमें ई का अर्थ है बाहर की ओर, यानी कि आउट, तथा वॉल्वियर का अर्थ है प्रकट होना, यानी टू अनफोल्ड या विकसित होना या डेवलप होना। इस अर्थ में किसी भी वस्तु के बाहर की ओर फैलने को उद्विकास कहते हैं। किंतु वैज्ञानिक दृष्टि से उद्विकास का ये अर्थ अपूर्ण है। वैज्ञानिक अर्थ में उद्विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक सीधी सादी सरल वस्तु या सावयव क्रमिक परिवर्तन के कारण जटिल रूप धारण कर लेता है। उदाहरण के लिए, जब एक बीज का अंकुरित होकर वृक्ष का रूप धारण कर लेना या एक कोष्ठ का मानव शिशु के रूप में परिवर्तित हो जाना उद्विकास है। इस प्रकार जब किसी वस्तु के गुण, ढांचे व कार्य में एक निश्चित दिशा की ओर निरंतर परिवर्तन हो तो उसे हम उद्विकास कहेंगे। उद्विकास को हम एक सूत्र के द्वारा इस प्रकार स्पष्ट कर सकते हैं। उद्विकास बराबर निरंतर परिवर्तन प्लस निश्चित दिशा प्लस गुणात्मक अंतर प्लस ढांचे व कार्य में भिन्नता।
उद्विकास के अर्थ को स्पष्ट करते हुए स्पेंसर लिखते हैं कि उद्विकास कुछ तत्वों का एकीकरण तथा उससे संबंधित वह गति है जिसके दौरान कोई तत्व एक निश्चित तथा असंबद्ध समानता से निश्चित और संबद्ध समानता भिन्नता से बदल जाता है। इस प्रकार उद्विकास में किसी वस्तु में परिवर्तन समता से विषमता की ओर होता है और इससे वस्तु की जटिलता में वृद्धि होती है। मैकाइवर और पेज लिखते हैं, इन्होंने जो परिभाषा दी है मैकाइवर और पेज ने, वो इस प्रकार है कि जब परिवर्तन में निरंतरता ही नहीं होती वरन परिवर्तन की एक दिशा भी होती है, तो ऐसे परिवर्तन से हमारा तात्पर्य उद्विकास से होता है। दूसरी परिभाषा ऑगबर्न और निमकॉफ ने दी है। उन्होंने उद्विकास को एक निश्चित दिशा में होने वाला परिवर्तन माना है। अतः इन परिभाषाओं से स्पष्ट होता है कि उद्विकास किसी एक विशेष दिशा में होने वाला परिवर्तन है जो वस्तु की आंतरिक शक्तियों के परिणाम स्वरूप पैदा होता है तथा इससे वस्तु की जटिलता में वृद्धि होती है। तो बच्चों, यहाँ पे आप लोगों को उद्विकास का अर्थ क्लियर हो गया होगा। हम अगली, अब अगली टॉपिक पर बढ़ते हैं। दूसरी टॉपिक है उद्विकास की विशेषताएं। उद्विकास की हम कुछ विशेषताओं का अध्ययन करेंगे। जैसे सबसे प्रथम है, उद्विकास सदैव सरलता से जटिलता की ओर होता है। तो बच्चों, इसमें हम ये अध्ययन करेंगे कि प्रारंभ में किसी वस्तु या प्राणी के अंग घुले मिले एवं धुंधले होते हैं। धीरे धीरे उनमें अंतर स्पष्ट होने लगता है। वे पृथक हो जाते हैं और उनका स्वरूप भी निश्चित हो जाता है। जैसे प्रारंभ में भ्रूण एक मांस का पिंड होता है और धीरे धीरे उसके हाथ, पांव, नाक, कान, आँख आदि दिखाई देने लगते हैं। इसकी दूसरी विशेषता है, उद्विकास निरंतर एक धीमी गति से परिवर्तन की एक प्रक्रिया है। अर्थात उद्विकास में परिवर्तन निरंतर होता है, किंतु यह इतनी धीमी गति से होता है कि परिवर्तन को देख पाना संभव नहीं होता।
उदाहरण के लिए हम कह सकते हैं कि जब एक बालक किशोर एवं युवा हो जाता है, किंतु उसके बड़े होने की प्रक्रिया हमें स्पष्टतः दिखाई नहीं देती है। तीसरी विशेषता है, उद्विकास विभेदीकरण की एक प्रक्रिया है। उद्विकास के दौरान जीव अथवा समाज के विभिन्न अंगों में विभिन्नता पैदा होती है। वस्तु के अंग या शाखाएँ धीरे धीरे स्पष्ट एवं पृथक होती जाती है। चौथी विशेषता है, उद्विकास एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है, अर्थात यह सभी स्थानों व कालों में पाई जाती है, इसलिए इसे हम सार्वभौमिक कहते हैं। पांचवी विशेषता है, उद्विकास एक निश्चित दिशा में होने वाला परिवर्तन है। इसमें यदि भी हम निश्चित नहीं कर पाते कि ये दिशा क्या होगी, लेकिन जो परिवर्तन होता है वो एक दिशा की तरफ़ निरंतर अग्रसर होता है। छठा पॉइंट है, उद्विकास वस्तु की आंतरिक वृद्धि है के कारण होता है। सातवां बिंदु है, उद्विकास के दौरान वस्तु अथवा समाज में गुणात्मक परिवर्तन होता है, यानी कि वहाँ पे गुणों का विकास होता है, संख्या का नहीं। आठवां बिंदु है, उद्विकास एक मूल्य रहित प्रक्रिया है, यानी कि वैल्यूलेस, अर्थात प्रगति की तरह इसका संबंध अच्छाई बुराई से नहीं होता है। नाइन्थ पॉइंट है, उद्विकास कुछ निश्चित चरणों एवं क्रम में होने वाला परिवर्तन है, अर्थात प्रथम चरण के बाद द्वितीय एवं द्वितीय के बाद तृतीय चरण आता है, और ऐसा नहीं हो सकता कि प्रथम के बाद तृतीय फिर द्वितीय चरण आए। उदाहरण के रूप में एक बच्चा पहले युवा होगा, फिर वृद्ध, न कि पहले वृद्ध और फिर युवा। दसवां और दसवीं और अंतिम विशेषता है, उद्विकास के चरणों की पुनरावृत्ति नहीं होती। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि जिस चरण को छोड़ दिया जाता है पुनः उसे प्राप्त नहीं किया जा सकता। उदाहरण के लिए जब एक बालक युवा होने के बाद पुनः बालक की अवस्था प्राप्त नहीं कर सकता।